Hello friends, welcome to mechanical tech Hindi. Friends, आप सबने रोड पर बड़े बड़े Trucks और trailers के बीच के tyre को उठा हुआ देखा होगा। तो आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा कि ऐसा क्यों होता है और मैं आपको Truck के इनसाइड व्यू के हेल्प से इस टॉपिक को समझाऊंगा, तो वीडियो को पूरा देखें। फ्रेंड्स, Trucks और trailers के बीच में एक Axle ऐसा लगा हुआ होता है जिसे ऊपर उठाया जा सकता है और जिससे ज़रूरत पड़ने पे नीचे गिराया भी जा सकता है, और इसके साथ ही इन Axle के साथ लगा हुआ जो tyre होता है वो भी ऊपर और नीचे हो जाता है। अब अलग-अलग गाड़ियों में इस Axle को अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है। कुछ गाड़ियों में इसे tag axle कहा जाता है, कुछ गाड़ियों में lift axle, कुछ गाड़ियों में drop axle, कुछ गाड़ियों में retractable axle और कुछ गाड़ियों में pusher axle कहा जाता है। लेकिन जो भी नाम से इसे पुकारा जाए इसका काम एक ही होता है और इसका काम होता है कि जब जरूरत पड़े तो जो हमारा Axle है उसे ऊपर ले जाया जाए और जब जरूरत पड़े तो उसे नीचे लाया जा सके। लेकिन सवाल है कि ये जरूरत कब पड़ता है। फ्रेंड्स, Truck और trailers में लगे हुए हर एक Axle की एक लोड कैरिंग कैपेसिटी होती है, चाहे वो 6000 केजी होती है, चाहे वो 8000 केजी होती है। और जब ये Trucks और trailers हेवी लोड को कैरी करते हैं उस टाइम पे ये ज़रूरी होता है कि जो हमारे Truck और trailer के जितने भी Axle हैं उनके ऊपर में ज़्यादा लोड नहीं पड़े और लोड इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो। उस टाइम पे क्या किया जाता है कि ये जो Axle है जिससे ऊपर और नीचे किया जा सकता है तो इसे नीचे कर दिया जाता है, इसे ग्राउंड पे सरफेस पे लिया जाता है, जिससे क्या होता है कि जो हेवी लोड ये गाड़ियां कैरी कर रही है तो उसका जो लोड है वो सारे Axle पे इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। लेकिन अब सवाल है कि इसे हमेशा नीचे गिरा के क्यों नहीं चलाया जाता है, तो आइए मैं आपको इसके बारे में बताता हूं। फ्रेंड्स, हर एक tyre का एक rolling resistance होता है, यानी कि ये वो फोर्स होता है जो कि tyre रोड के सरफेस के ऊपर में लगाता है, जिसके वजह से tyre रोल करता है और रोल करते हुए वो रोड पे आगे बढ़ता है। अब सवाल है कि tyre को ये फोर्स मिलता कहाँ से है, तो tyre को ये फोर्स मिलता है जब आपके गाड़ी के इंजन के अंदर में फ्यूल जलता है और इंजन पावर प्रोड्यूस करता है, तो वो पावर मिलता है tyre को, जो कि tyre को घुमाता है और tyre क्या करता है, rolling resistance जो फोर्स है वो रोड के ऊपर में लगाता है और वो मूव करता है। अब देखिए, जब गाड़ी के ऊपर में लोड कम हो या गाड़ी खाली जाए या कम लोड के ऊपर में जाए, उस टाइम पे क्या होता है कि Axle के ऊपर में ज़्यादा लोड नहीं होने के वजह से ये ज़रूरी होता है कि जो इंजन पावर प्रोड्यूस कर रहा है वो पावर कम चक्के को, यानी कि जितने भी चक्के लगे हुए हैं उनमें से कम चक्के को मिले ताकि वो उसे घुमा के उसे मूव कर पाए।
अब अगर हम लोग ये जो Drop axle वाला जो हमारा Axle है उसे नीचे रखेंगे तो क्या होगा कि इंजन जो पावर प्रोड्यूस कर रहा है वो अननेसेसरी वेस्ट होगा। वो इस Axle के tyre को भी मिलेगा और इस Axle के tyre को घुमाने के लिए काम आएगा, लेकिन वो वेस्ट होगा, उसका ज़रूरत नहीं होता है। इसलिए जब लोड कम हो या गाड़ी खाली जाए उस टाइम पे इस Axle को उठा दिया जाता है ताकि इंजन का पावर का वेस्ट नहीं हो, और ऐसा करने से फ्यूल की एफिशिएंसी बढ़ जाती है और फ्यूल जो बर्न हो रहा है उससे जो पावर मिल रहा है उसका वेस्टेज भी कम हो जाता है। इसके साथ ही ये जो Drop axle है इसे ऊपर उठाने से ये भी फ़ायदा हो जाता है कि जो tyre है वो रोड पे जितना देर तक चलेगा तो उसका उतना ही वेयर एंड टेयर होगा, यानी कि वो उतना ही ज़्यादा घिसेगा। अब जो Trucks trailers के tyres होते हैं वो बहुत ही महंगे होते हैं, तो इसका कोई सेंस नहीं बनता है कि अननेसेसरी इन Drop axle को नीचे करें आप और इन tyres को घिस, मतलब कि इनका tyres का वेयर एंड टेयर हो, तो उसे बचाने के लिए भी इन्हें ऊपर रखा जाता है जब लोड कम हो या गाड़ी खाली चले। फ्रेंड्स, Drop axle ऊपर रखने से एक फ़ायदा ये भी हो जाता है कि जो Trucks और trailers होते हैं इनका टर्निंग रेडियस कम हो जाता है, यानी कि वैसे जगह जहां पे स्पेस कम हो वहां पे भी ये Axle ऊपर रहता है तो कुछ हद तक Trucks और trailers को लेफ्ट या राइट टर्न लेने में कम स्पेस कैरी करना पड़ता है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ अगर ये Drop axle नीचे हो तो फिर Trucks एंड trailers ज़्यादा एरिया लेते हुए मुड़ते हैं, तो एक फ़ायदा ये हो जाता है कि टर्निंग रेडियस कम हो जाता है। फ्रेंड्स, जब लोड कम हो या गाड़ी खाली हो उस टाइम पे ड्राइवर क्या करते हैं कि इस Drop axle को उठा देते हैं। अब उसके पीछे का एक रीज़न ये भी है कि जब ये Drop axle उठा हुआ होता है उस टाइम पे गाड़ी का जो ड्राइव Axle होता है, यानी कि गाड़ी के इंजन से जिस Axle को पावर मिल रहा है उसके ऊपर में लोड बढ़ जाता है। अब लोड बढ़ने से फ़ायदा ये हो जाता है कि गाड़ी का जो ट्रैक्शन कंट्रोल है वो बढ़ जाता है, यानी आसान लफ्ज़ों में कहे कि खाली गाड़ी होने पर भी जो tyre है वो रोड से चिपक के चलती है और ड्राइवर को गाड़ी को हैंडल करने में आसानी हो जाता है। फ्रेंड्स, Trucks एंड trailers में Drop axle देने का एक रीज़न ये भी होता है कि कुछ जगहों पे रोड पे रिस्ट्रिक्शन होते हैं। रिस्ट्रिक्शन ये होता है कि वहाँ पे उस रोड के कंडीशन के हिसाब से ये रूल बनाया जाता है कि हर Axle के ऊपर में, या आसान लफ्ज़ों में कहें तो हर tyre के ऊपर में कितना लोड रह सकता है। और ऐसा इसलिए किया जाता है कि वो जो tyre होते हैं वो रोड के साथ कॉन्टैक्ट में होते हैं और अक्सर tyre के ऊपर में ज़्यादा प्रेशर होने की वजह से, आई मीन ज़्यादा लोड होने की वजह से क्या होता है कि रोड के ऊपर में गड्ढे हो जाते हैं। इसलिए वहाँ पे इस तरह के जो Drop axle है उन्हें नीचे करके चलाया जाता है ताकि जो tyre के ऊपर में लोड है वो ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूट हो सके और रोड का जो surface है वो ख़राब नहीं हो।
फ्रेंड्स, कुछ गाड़ियों में drop axle एयर ऑपरेटेड होता है और इसे ड्राइवर केबिन में एक स्विच के हेल्प से आसानी से ऊपर और नीचे किया जा सकता है। वहीं कुछ गाड़ियों में ये जो Drop axle होता है वो हाइड्रोलिक ऑपरेटेड भी होता है। तो फ्रेंड्स, ये था Drop axle.
फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दे। वीडियो के बारे और चैनल के बारे में अपनी राय आप मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो या अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा ले ताकि आने वाले इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपडेट आपको नोटिफिकेशन के थ्रू मिलते रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching this video. Good bye.